इस वीडियो में हम storage को पढ़ेंगे। पहली वीडियो में हम मेमोरीज़ को पढ़ चुके हैं, मेमोरी क्या होती है, और अब हम देखेंगे स्टोर क्या होता है या storage क्या होती है। Storage, what is storage? Storage hold data, ये डाटा को होल्ड करती है, इंस्ट्रक्शन एंड Information, ये सारी चीज़ें डेटा, इंस्ट्रक्शन एंड Information, ये तीनों चीज़ों को होल्ड करती है फॉर फ्यूचर यूज़। मेमोरी जो होती है वो सिर्फ प्रोसेसिंग के टाइम यूज़ होती है। मिसाल के तौर पर जो रैम हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो वो किसी भी टाइम हम डेटा जो है उसको प्रोसेसर में ले भी सकते हैं और प्रोसेसर से डाटा सेव भी कर सकते हैं। तो जो, जो रैम होती है वो उसी वक्त यूज़ हो रही होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, वोलाटाइल, यानी कि वो जब कंप्यूटर पावर ऑफ होता है तो वो सेव नहीं रहती। लेकिन storage में क्या है, हम फ्यूचर यूज़ के लिए सेव करते हैं। Data, hold data, instruction and information for future use, ठीक है। तो देखें, storage holds data, instruction and information for future use. Every computer store system software and application software. Her computer में सिस्टम सॉफ्टवेयर भी होते हैं और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी सेव होते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर जैसा कि विंडो है, जब हम कंप्यूटर ऑन करते हैं तो वो पहले हार्ड डिस्क में या storage में सेव होती है, फिर जब हम कंप्यूटर ऑन करते हैं तब वो रैम में आती है, फिर हमारा कंप्यूटर ऑन होता है। इस तरह एप्लीकेशन जब भी हम कोई रन करते हैं पहले वो हार्ड डिस्क में होती है, फिर जब हम उसको रन करते हैं वो रैम में आती है। तो रैम जो है वो मेमोरी है और हार्ड डिस्क जो है वो storage है। Storage क्या है, फ्यूचर यूज़ के लिए डाटा होल्ड करती है। एग्जाम्पल क्या है storage की, हार्ड डिस्क और फ्लैश मेमोरी storage. जब हम कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो क्या होता है, सिस्टम इंस्टॉल, जो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, मिसाल के तौर पर विंडो, ठीक है, हार्ड डिस्क से डेटा लोड होता है कहाँ, रैम में। पहले हार्ड डिस्क में होता है या storage में होता है तो वो रैम में आता है। और जब हम कोई भी एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं, स्टार्टिंग एप्लीकेशन कोई भी, मिसाल के तौर पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल किया है, तो जो है डेटा हार्ड डिस्क से कहाँ लोड होता है, रैम में। तो जब हम वो प्रोग्राम एंड करते हैं तो हम डेटा सेव करना चाहें तो हार्ड डिस्क यानी कि storage में सेव करना चाहें तो कर सकते हैं। कितनी टाइप का डेटा जो है वो हम फ्यूचर यूज़ के लिए स्टोर कर सकते हैं। सबसे पहले एप्लीकेशन एंड सिस्टम Information, जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं या सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं जहाँ उनकी Information है जी हम डेटा सेव कर सकते हैं। पिक्चर एंड वीडियो हम सेव करते हैं, मोबाइल में भी कंप्यूटर में भी स्टोर करते हैं। स्केजुअल, हम कोई भी मीटिंग अपना उसका स्केजुअल कैलेंडर में सेव कर देते हैं। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, बैंक स्टेटमेंट जो हम बैंक से स्टेटमेंट ली जाती हैं, असाइनमेंट्स, बुक्स, वेब पेजेस और बहुत सारी चीज़ें जो हम इसमें सेव करते हैं। लेकिन ये चंद चीज़ें जो हम जिस तरह का डेटा सेव कर सकते हैं, हम वेरियस टाइप का डेटा सेव करते हैं।
Storage रिक्वायरमेंट, अच्छा हर बंदे के लिए storage रिक्वायरमेंट मुख्तलिफ होती हैं, तो ये सवाल आ सकता है कि यूज़र के लिए जो होम यूज़र है या एक छोटी शॉप वाला है या छोटे बिजनेस वाला है तो उनके लिए ये सेम होगा, उनकी रिक्वायरमेंट सेम होगी, लेकिन जो इंटरप्राइज होंगे यानी कि जो बड़े बिजनेस हैं उनके लिए रिक्वायरमेंट अलग होंगी। तो, तो ये भी सवाल आ सकता है। तो storage requirement among user vary greatly, कि ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। मिसाल के तौर पर मे बी मेरी रिक्वायरमेंट सिर्फ जो हो वो पचास जी बी हो, लेकिन आम तौर पर वो कहते हैं कि home user, small office user and mobile user जो हैं इनकी storage रिक्वायरमेंट तीन सौ बीस जी बी के अराउंड अबाउट होती है, यानी कि बिलियन बाइट्स, बिलियंस बाइट्स। देखें तो कितना डाटा होता है ये तीन सौ बीस जी बी। लेकिन ये होम यूज़र में हार्ड डिस्क में इतनी जो है गुंजाइश भी आलमोस्ट इतनी होती है, पाँच सौ जी बी तक भी होती है, तीन सौ बीस, ढाई सौ इतनी होती है। तो जो इंटरप्राइज हैं, जो बड़ी कंपनियां हैं, उनमें जो storage रिक्वायरमेंट होती है वो पचास पेटाबाइट तक होती है। पेटाबाइट जैसे हम डाटा के बारे में पूछ पढ़ चुके हैं, एक, एक पेटाबाइट में दस सौ चौबीस टेराबाइट्स होते हैं, तो दस सौ चौबीस टेराबाइट्स में फिर आगे जीबीज होते हैं। तो इतना ज़्यादा डेटा जो है वो कंपनियां सेव करती हैं और उनको इतनी जो है storage रिक्वायरमेंट होती है। Storage मीडियम क्या होता है? Storage मीडियम जहां हम डाटा स्टोर करते हैं, तो इसको जो अगर हम एक Storage Device की बात करें तो उसका मीडिया कहेंगे। जो Storage मीडियम है इसका मतलब है बहुत सारे हम Storage Media की बात कर रहे हैं। आल्सो कॉल्ड secondary storage, हमने जैसे कि पढ़ा था एक प्राइमरी मेमोरी होती है और सेकेंडरी मेमोरी होती है, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी को हम जो है प्राइमरी मेमोरी कहते हैं और इसको सेकेंडरी मेमोरी या secondary storage भी कहते हैं। Secondary storage is the physical material, जो फिजिकल मटेरियल होता है जहाँ हम डाटा सेव करते हैं, keeps data instruction and information. Example of storage media are hard disk, solid state drives, memory cards, USB flash drive and cloud storage. तो हार्ड डिस्क में भी Storage मीडियम है और सॉलिड स्टेट ड्राइव होती हैं, मेमोरी कार्ड होते हैं, यूएसबी जिनको हम कहते हैं, और क्लाउड storage भी। ये सारी चीज़ें जो हैं ये Storage मीडियम है। Storage मीडियम जहां हम डाटा सेव करते हैं, जहां हम डाटा स्टोर करते हैं। पहले हमने storage को देखा, अब हमने देखा है storage medium. What is storage medium? ये मुख्तलिफ Storage मीडियम है। ये इस तरह ये मेमोरी कार्ड हो गया, ये हार्ड डिस्क हो गई, और ये मुख्तलिफ तरह के मेमोरी कार्ड हैं, ये यूएसबी है, इस तरह करके। और ये क्लाउड Storage, क्लाउड Storage जो होता है वो डेटा हम इंटरनेट पर सेव करते हैं, वो कहीं और सर्वर पड़ा होता है, मुख्तलिफ वेबसाइट जो है ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं डेटा सेव करने के लिए, इसको क्लाउड Storage कहते हैं।
कैपेसिटी क्या होती है, व्हाट इज़ storage कैपेसिटी, या हम ये भी कह सकते हैं, ठीक है, what is storage capacity of a computer, या इस तरह करके भी सवाल आ सकता है। Capacity is the number of byte, number of byte यानी कि एक बाइट एक करेक्टर के बराबर होता है। Capacity is the number of bytes a storage medium can hold, कि एक storage मीडियम है उसकी storage कैपेसिटी क्या होती है, जितने वो बाइट सेव कर सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, और इस वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और कमेंट भी ज़रूर करें और अपना फीडबैक दें। तो हम कैपेसिटी देख रहे हैं, तो कैपेसिटी जितना डेटा सेव हो सकता है वो उसकी storage कैपेसिटी होती है। हार्ड डिस्क, मेमोरी कार्ड, इन सब की storage कैपेसिटी क्या होती है कि जितना डाटा इनमें सेव हो सकता है। कैपेसिटी <clears throat> अब ये बताया गया है कि फ्लैश ड्राइव जो होती है, यूएसबी हम जो ड्राइव यूज़ करते हैं, इसमें चार जीबी तक जो है डेटा सेव आम तौर पर होता है, ठीक है, रीज़नेबली प्राइस्ड। जो थोड़ी महंगी होती है उसमें चार जीबी से ज़्यादा भी होता है इस तरह। और जो हार्ड डिस्क होता है उसमें यूजली तीन सौ बीस होता है, मैं तो पाँच सौ जी बी भी होता है, हज़ार जी बी भी होता है, वो फिर हम जितना लगवाना चाहें। लेकिन ये बताया गया storage कैपेसिटी क्या होती है, जो एक्सप्लेन किया गया है। जब पावर रिमूव की जाती है तब भी डेटा स्टोर रहता है, ये तो आपको पहले ही पता है, नॉन वोलाटाइल होती है हार्ड डिस्क या कोई भी storage जो secondary storage होती है। तो मेमोरी जो होती है वो प्राइमरी मेमोरी, उसमें ज़्यादातर रैम होती है जो कि वोलाटाइल होती है। लेकिन जो ये होती है storage जो होती है, ये जब पावर ऑफ होती है तब भी सेव रहता है, तो इसलिए इसको नॉन वोलाटाइल भी कहते हैं। ये टर्म हम पहले भी देख चुके हैं, इनको दोबारा देख लें, ये बहुत ही ज़रूरी हैं। तो किलो बाइट जो है उसमें कितने नंबर ऑफ बाइट्स होते हैं, एक हज़ार। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। कम अज़ कम पेटाबाइट तक आपको अंदाज़ा हो, एक पेटाबाइट में दस सौ चौबीस टेराबाइट, अगर इस तरह याद कर लें तो बहुत आसान हो जाता है। फिर उनको मल्टीप्लाई करें तो फिर ये बाइट्स निकल आते हैं। पूछा जाए what is gigabyte, what is megabyte, what is kilobyte, what is terabyte, what is petabyte, ये सारी चीज़ें आ सकती हैं पेपर में। तो ये ख़ास तौर पर पहली चार पाँच तो आपको सही याद होनी चाहिए। अगर आपने अपना नाम सेव करना है तो आपको कितनी बाइट्स चाहिए होंगी? अगर आपने अपना नाम किसी भी Storage Device में सेव करना है तो आपको कितनी बाइट्स चाहिए होंगी? इस बात का जवाब आपने कमेंट सेक्शन में देना है कि हमें अपना नाम सेव करने के लिए इतनी बाइट्स चाहिए। किलो बाइट्स की बात नहीं हो रही, बाइट्स की बात हो रही है। तो आपने कमेंट में बताना है कि कितनी बाइट्स चाहिए आपको अपना नाम सेव करने के लिए। साथ में अपना नाम लिखें कमेंट में और साथ में बाइट्स लिख दें। Storage device तो पहले हमने देखा है कि storage क्या होती है, फिर Storage मीडियम देखा है, अब Storage Device। Storage Media और Storage Device एक ही होती है, बस ये उसको ओवरऑल जो एक Storage Media होता है, मिसाल के तौर पर हार्ड डिस्क, उसको कवर समेत ये सारी चीज़ों को मिलाकर Storage Device कह देते हैं। बहरहाल जो Storage Device है इसकी डेफिनेशन यही होगी कि storage device is the computer hardware that records and retrieve items to and from storage media. कि Storage Media के अंदर से जो डेटा computer या प्रोसेसर में लाता और भेजता है वो क्या होता है, Storage Device होती है। यानी कि ओवरऑल जो पूरी डिवाइस होती है, हार्ड डिस्क जो पूरी होती है, हार्ड डिस्क ओवरऑल अपने जो कवर्स में जितना भी उसमें मैकेनिज्म होता है उसको Storage Device कह देते हैं। वो एक डिवाइस बन जाती है, वरना वो जो सिर्फ मीडिया हो तो वो यानी कि हम उसके इंटरनल की बात कर रहे होते हैं। तो ओवरऑल जो कंसेप्ट बोला जाता है तो वो सेम ही होता है, Storage Device Storage Media हम सेम भी कह सकते हैं, लेकिन Storage Device को डेफिनेटली इसकी डेफिनेशन यही होगी। अगर आज Storage Device क्या होती है तो ये computer hardware that records and retrieve, यानी कि सेव करता है और वापस लाता है items to and from storage media. Writing क्या होता है? Writing is the process of transferring data, instruction and information from memory to a storage medium. ठीक है, जो ऊपर लिखा है रिकॉर्ड, जो रिकॉर्ड करना होता है या राइट करना ये एक ही होता है। जब हम डेटा सेव करते हैं Storage में तो इसको राइटिंग भी कहते हैं। रीडिंग क्या होता है, जब डेटा वापस लाते हैं या उधर से यूज़ करते हैं तो इसको रीडिंग कहते हैं। तो समरी में हमने सबसे पहले देखा Storage क्या होता है, कौन कौन सा डेटा हम सेव कर सकते हैं Storage Devices में या Storage Media में, Storage रिक्वायरमेंट क्या होती है होम यूज़र के लिए, इंटरप्राइज यूज़र के लिए, Storage कैपेसिटी क्या होती है, Storage मीडियम क्या होता है, Storage Device क्या होती है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में।